Hello everyone, I am Poornima Sharma, welcome to my channel Physioaim. आज इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं गुरु गोविंद सिंह इंद्रप्रस्थ जो यूनिवर्सिटी है दिल्ली में, उसके फॉर्म्स आ चुके हैं BPT और एमपीटी दोनों के। सो इस वीडियो में हम लोग सिर्फ BPT को कवर करेंगे, एमपीटी के लिए मैं अलग से नया वीडियो बनाऊंगी। वीडियो में हम लोग डिटेल में बात करेंगे फॉर्म की फ़ीस कितनी होगी, BPT के अलावा और कौन-कौन से बैचलर्स के कोर्सेज है जो इस यूनिवर्सिटी में है मेडिकल से रिलेटेड, ठीक है। आपका जो एग्ज़ाम है, सॉरी एग्ज़ाम है जो ऑनलाइन होगा या फिर ऑफलाइन होगा, कौन-कौन से एफिलिएटेड कॉलेज हैं, फ़ीस कितनी होगी उन कॉलेजेस की, सीट कितनी है उन कॉलेजेस में, पेपर का पैटर्न क्या होगा, सब कुछ एकदम डिटेल से देखेंगे इत्मीनान से हम लोग इस वीडियो में, ठीक है। सो वीडियो स्टार्ट करने से पहले चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक कर दीजिए। चलिए हम लोग आगे बढ़ते हैं। सबसे पहला जो क्वेश्चन है लोगों के दिमाग में आता है कि हमें इसके लिए IPU CET देना पड़ेगा BPT में एडमिशन के लिए या फिर हमें CUET से एडमिशन होगा। सो, इस क्वेश्चन का जो है डाउट मैं अभी के अभी आपका सॉल्व कर देती हूँ, मुझे बस एक मिनट दीजिए। सो, यहाँ पे आप क्लियरली देख सकते हो कि आपकी जो यूनिवर्सिटी है तीन तरीके से बच्चों के एडमिशन लेती है। पहला CUET के थ्रू, ये फिर दूसरा अपना खुद का CET भी कंडक्ट कराती है, तीसरा है NLT national level test के थ्रू। सो आप यहाँ पे देखो, ध्यान से पढ़ना, यहाँ पे क्लियरली लिखा हुआ है कि आपके पोस्ट ग्रेजुएट और अंडर ग्रेजुएट में जो मेरिट आपकी CUET पे बनेगी उसके बेसिस पे एफिलिएट कॉलेज में एडमिशन हो सकता है, क्लियरली लिखा हुआ है यहाँ पे, ठीक है। लेकिन एक चीज़ जो आपको वो ध्यान रखनी है वो ये है कि CET के थ्रू, ठीक है, CET के थ्रू ही आपका एडमिशन होगा। बट अगर CET से जो है मेरिट लिस्ट के अकॉर्डिंग सीट खाली है, ठीक है, बच्चे ने काफ़ी बच्चों ने अप्लाई दिया लेकिन उन्होंने मेरिट लिस्ट को वो क्रॉस नहीं कर पाए, CET के थ्रू सीट्स खाली हैं, तो वो CUET के बच्चों को चांस देंगे कि ठीक है आप आ जाओ, अब आप एडमिशन ले सकते हो। लेकिन फर्स्ट प्रायोरिटी ये लोग CET वालों को ही देंगे। मैं दोबारा रिपीट कर रही हूँ, CET से अगर सीट खाली बचती है तो उन सीट पर CUET के थ्रू बच्चों को लिया जाएगा, लेकिन फर्स्ट प्रायोरिटी CET की होगी। सो इसलिए CUET को फिल करना बेवकूफ़ी है। दो दो तरीके से पैसे दिए जा रहे हो आप बस सरकार को अपने, ठीक है। सो आपको क्या करना है, CET के लिए ही फॉर्म फिल करना है, ठीक है। IPU CET करना है, CUET ना भी करो तो चलेगा, ठीक है, और करने की ज़रूरत भी नहीं है। चलो अब हम आगे बढ़ते हैं। मैं यहाँ पे आपको बताती हूँ कि फॉर्म्स आपके फर्स्ट फरवरी से आ गए थे, ठीक है। कब से आ गए थे फॉर्म? फर्स्ट फरवरी से आ गए थे और फॉर्म की लास्ट डेट है वो थर्टी फर्स्ट मार्च है। कब तक है? थर्टी फर्स्ट मार्च तक आप फॉर्म फिल कर सकते हो। आपके पास अभी बहुत अच्छा खासा लंबा टाइम है, आप आराम से फॉर्म फिल कर सकते हो, ठीक है। फॉर्म की जो फीस है वो कितनी है? फिफ्टीन हंड्रेड। कितनी है? फिफ्टीन हंड्रेड फॉर्म की फ़ीस है, प्लस टैक्सेस चार्जेस अलग से। अगर फिफ्टीन हंड्रेड तो टैक्सेस मान के चलो दो सौ तकरीबन होंगे ही होंगे, डेढ़ सौ से दो सौ, तो सेवनटीन हंड्रेड जो है आपकी फ़ीस हो गई, ठीक है। अगर आपको नहीं पता है कि फॉर्म कैसे फिल करना है या फिर आप लोग डरते हो कि हमसे कोई गलती ना हो जाए, तो हमारी टीम है, physioaim की टीम है, आपको दिए गए कॉन्टैक्ट नंबर पर मैसेज करना है, ठीक है। आपसे आपके डॉक्यूमेंट्स मांगे जाएंगे जो फॉर्म भरने के लिए रिक्वायर्ड है, कुछ रीजनेबल चार्जेस आपके लगेंगे और आपका फॉर्म फिल हो जाएगा और आपको निकाल करके कन्फर्मेशन पेज भेज दिया जाएगा बहुत अच्छे से, ठीक है। सो ज़्यादा टेंशन नहीं लेनी है कि फॉर्म कैसे भरे, गड़बड़ हो रही है, कौन कौन से डॉक्यूमेंट रिक्वायर्ड है, सब कुछ हम लोग बताएंगे, बस आपको नीचे दिए गए नंबर पर मैसेज करना है, ठीक है। चलो यहाँ से हमें दो चीज़ें क्लियर हो गई। फॉर्म की लास्ट डेट कितनी है? थर्टी फर्स्ट मार्च और फॉर्म की फ़ीस कितनी है फिफ्टीन हंड्रेड और टैक्सेस अलग से है, ठीक है। अब आगे बढ़ते हैं। यहाँ पे आप लोग ध्यान से देख सकते हो कि यहाँ पे लिखा है G G S I P U paramedical, जिसमें आपका BPT है, बी पी ओ है, B A S L P है, B S C M L T है और बी ओ टी है। ये सारे के सारे जो कोर्सेज हैं इनका एक ही कॉमन एंट्रेंस टेस्ट है जिसका कोड क्या है one two four, one two four code है। और इसमें एडमिशन कैसे होगा, एंट्रेंस एग्जाम सी ई टी के थ्रू और CUET बाद का सेकेंड ऑप्शन है, तो पहला हम मानेंगे सी ई टी के थ्रू होगा, ठीक है। चलो अब हम आगे बढ़ते हैं। देखिए अगर मैं आपको और भी मेडिकल कोर्सेज़ बताऊं तो आप BSc medical imaging technology कर सकते हो, आप ये बीएससी जो है रेडियोथेरेपी में कर सकते हो, ठीक है। उसके बाद में आप बी फार्मेसी कर सकते हो और आप बायोटेक्नोलॉजी भी कर सकते हो, ठीक है। नेक्स्ट है आपका bachelor of education, special education में कर सकते हो, जैसे हियरिंग इम्पेयरमेंट है आपका, ठीक है, इंटेलेक्चुअल डिसेबिलिटीज़ है, ऑटिज्म है, ठीक है, विजिबल इम्पेयरमेंट, ये जितने भी आपके स्पेशल एजुकेशन के कोर्सेज हैं आप उनमें भी बीएड कर सकते हो। ये भी एक तरीके का आपका मेडिकल कोर्स है। बीएड का डिग्री मेडिकल डिग्री नहीं है, बट जो आपके मेडिकल कॉलेजेस हैं जहाँ पे लाइक हियरिंग बच्चे आते हैं, जो आपके रिहेबिलिटेशन सेंटर्स होते हैं, आप वहाँ पे जा कर के पढ़ा सकते हो। यस नो डाउट आप वहाँ जा कर के आराम से पढ़ा सकते हो अगर आपने कोर्स कर रखा है। जैसे आपका सीआरसी है, ठीक है, ये रिहेबिलिटेशन इंस्टीट्यूट है, जैसे आपका भोपाल में है एक, ठीक है, और आपका लखनऊ में है, यहाँ पे आप आराम से जॉब ले सकते हो, ठीक है। चलो अभी हम आगे देखते हैं। यहाँ पे मैं बात करती हूँ BPT के एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया की। सो आपने ट्वेल्थ कर रखी हो, टेंथ प्लस टू सीबीएसई से या फिर किसी भी बोर्ड से, ठीक है, आपके मिनिमम फिफ्टी परसेंट मार्क्स होने ही होने चाहिए। कितने? फिफ्टी परसेंट मार्क्स होने चाहिए, ठीक है। सेम बीओटी के लिए भी सेम क्राइटेरिया, फिफ्टी परसेंट मार्क्स होने चाहिए, ठीक है। और आपकी पीसीबी होनी चाहिए, physics chemistry biology, BOT BPO हो गया आपका, बीएमएलटी हो गया, इसके लिए भी फिजिक्स केमिस्ट्री बायोलॉजी, आपका बीएएसएलपी है उसके लिए भी आपका फिजिक्स केमिस्ट्री बायोलॉजी है, ठीक है, बीएमएलटी के लिए भी, ठीक है। अब हम यहाँ पे देख लेते हैं पेपर में हमारे किस किस तरीके से क्वेश्चन आएंगे, ठीक है। ये यहाँ पे आपको CUET के थ्रू दिया गया है, ठीक है। CUET का भी फॉर्म होता है, अगर आपको CUET का फॉर्म भरना है तो भी आप हमसे कांटेक्ट कर सकते हैं। तो वहाँ पे क्या होगा, आपको सब्जेक्ट्स डालने होंगे, ठीक है। तो सब्जेक्ट्स में आप फिजिक्स केमिस्ट्री बायोलॉजी डाल सकते हो, जिसके थ्रू आपको BPT में एडमिशन मिलेगा। बट CUET जो है वो फालतू की बात है, है ना, मेरे को ऐसा लगता है, ये मेरा पॉइंट ऑफ व्यू है। आप चाहो तो CUET दे सकते हो, ठीक है। तो वहाँ पे कोर्स कोड जो होंगे आपके वो इस तरीके से होंगे, जैसे फिजिक्स का पेपर का कोड ये है, केमिस्ट्री के पेपर का है, बायोलॉजी के पेपर का कोड ये है, इस तरीके से, ठीक है। CUET की बात हो रही है। चलिए आगे बढ़ते हैं। और देखिए यहाँ पे एक और चीज़ दिखा देती हूँ कि कैंडिडेट को जो है वो इंग्लिश सब्जेक्ट भी होना चाहिए और इंग्लिश उसका पास्ट होना चाहिए, ठीक है। जैसे आप लोगों को लगे कि आपने फिजिक्स केमिस्ट्री बायोलॉजी हिंदी और एक और कोई सब्जेक्ट ले लो, सपोज़ आपने ज्योग्राफी या कोई और सब्जेक्ट ले लिया, कंप्यूटर वगैरह, तो फिर आप वैलिड नहीं हो, आपके पास इंग्लिश भी सब्जेक्ट होना चाहिए, ठीक है। सो ये चीज़ याद रखिएगा।
यहाँ पे हम लोग एंट्रेंस टेस्ट की बात कर लेते हैं, वो हमने CUET की बात की थी, यहाँ पे हम सीईटी की बात करेंगे, ठीक है। आपका जो सीईटी होने वाला है, यहाँ पे आप देख सकते हो सीईटी में आपके 25% क्वेश्चंस फिजिक्स से होंगे, 25% जो है वो आपके केमिस्ट्री से होंगे, 50% आपके बायोलॉजी से क्वेश्चंस आएंगे, ठीक है। इस तरीके से आपका पेपर सेट होगा। सो ये पेपर है, सब्जेक्ट्स हैं आपके एंट्रेंस एग्जाम के लिए। ध्यान से फिर से मैं एक बार बोल देती हूँ, फिजिक्स केमिस्ट्री बायोलॉजी आपके पेपर में आएंगे ही आएंगे, ठीक है। और पेपर का कोड कितना है, 124, ओके। और एक और इन्फॉर्मेशन चल रही थी कि नीट कंपलसरी हो गया है अब BPT के लिए, सो ऐसा नहीं है, अभी भी यूनिवर्सिटीज़ अपना खुद का सेपरेट एंट्रेंस एग्जाम ले रही हैं BPT के लिए। सो इस इन्फॉर्मेशन को हम लोग वैलिड नहीं मानेंगे, ठीक है। वो सिर्फ महाराष्ट्र के लिए वैलिड है। महा-, महाराष्ट्र में आप विदाउट नीट कहीं से भी BPT नहीं कर सकते हो, ठीक है। सो वो महाराष्ट्र के लिए एप्लीकेबल है। चलो अगर मैं सेंटर्स की बात कर लेती हूँ यहाँ पे, सो ये जगह है जहाँ पे आपके सेंटर्स जा सकते हैं, ठीक है। स्टेट और सिटी के अकॉर्डिंग यहाँ पे आपके सेंटर जा सकते हैं यूनिवर्सिटी के एंट्रेंस टेस्ट के लिए, ठीक है। अभी हम आगे बढ़ते हैं। आगे यहाँ पे आप देख सकते हो कि आपका जो पेपर है उसमें कितने क्वेश्चंस आएंगे, 100 क्वेश्चंस आएंगे। कितने क्वेश्चंस आएंगे, 100 क्वेश्चंस आएंगे, ठीक है। और यस, यहाँ पे नेगेटिव मार्किंग भी है, ठीक। मैं दोबारा बोल देती हूँ, यहाँ पे नेगेटिव मार्किंग भी है, आपका एक नंबर डिडक्ट कर लिया जाएगा, पूरा एक नंबर, ठीक है। सो आराम से अपना पेपर दीजिएगा, ठीक है। जो आपका पेपर होने वाला है, हाँ जी, ये चीज़ और ध्यान से देखिए, आपका जो पेपर होने वाला है वो कंप्यूटर बेस्ड पेपर होगा। कैसा होगा, ऑनलाइन सीबीटी होगा, आपका कंप्यूटर बेस्ड पेपर होगा, ठीक है। मैं वो चीज़ें बता देती हूँ जो पेपर के टाइम पे आपके पास होनी ही होनी चाहिए, ठीक है। क्या क्या होनी चाहिए आपके पास, आपका आइडेंटिटी प्रूफ होना चाहिए, आप आधार कार्ड रख सकते हो, ठीक है, वोटर आईडी रख सकते हो, कुछ भी रख सकते हो। एक आपका एडमिट कार्ड हो गया, अभी वैसे वोटर आईडी आपकी बनी नहीं होगी तो आप आधार कार्ड रख लेना। फिर 2 कलर्ड फोटोग्राफ्स होने चाहिए आपके पास। क्या होने चाहिए, फोटोग्राफ्स आपके खुद के होने चाहिए। अगर आप मैरिड हैं तो मैरिज सर्टिफिकेट भी होना चाहिए, अदरवाइज़ कोई ज़रूरत नहीं है इसकी, ठीक है। उसके बाद में आपके पास 2 बॉल पेन होनी चाहिए। कितनी होनी चाहिए, 2 बॉल पेन होनी ही होनी चाहिए, ठीक है। और 10 मिनट पहले अपने कंप्यूटर के पास जाके बैठ जाएं, आपने जो रजिस्ट्रेशन किया होगा उस वक्त आपको लॉगिन आईडी पासवर्ड होगा तो वो डाल करके आप आराम से अपना पेपर दे सकते हो, ठीक है। चलो अभी हम आगे बढ़ते हैं। यहाँ पे आप देख सकते हो आपको ऑनलाइन किस तरीके से क्वेश्चंस टिक करने होंगे अपने, ठीक है। फोर सॉरी हंड्रेड क्वेश्चंस आएंगे, 4 नंबर का एक क्वेश्चन होगा तो टोटल आपके 400 मार्क्स हो गए, ठीक है। ऑल क्वेश्चंस आप लोगों के लिए कंपलसरी है, ठीक है। पेपर आपका कितने का होगा, 2.5 घंटे का आपका पेपर होगा। ध्यान से सुन लीजिए मेरी बात, कितने का है, 2.5 घंटे का आपका पेपर है, माइनस वन की आपकी नेगेटिव मार्किंग भी है, ठीक है। और जो डिफरेंटली एबल्ड पर्सन है उनको 50 मिनट्स प्रॉपर, पूरे 50 मिनट्स एक्स्ट्रा दिए जाएंगे, ठीक है। चलिए अब हम आगे बढ़ते हैं। मैं यहाँ पर रिजर्वेशन पॉलिसीज़ की बात करूँ तो जो स्टूडेंट्स दिल्ली के हैं, प्रॉपर दिल्ली के हैं, उनको नंबर 1 प्रायोरिटी दी जाती है, ठीक है, प्रॉपर दिल्ली के बच्चों को। उसके बाद में फिर और भी आउटसाइड दिल्ली रीजन तो इसमें ऐसे ही लिख रखा है, लेकिन जो दिल्ली के बाहर होते हैं उन्हें कम प्रायोरिटी दी जाती है, ठीक है। फिर आपके जो ओबीसी है, एससी है, उनको प्रायोरिटी दी जाती है। आपके डिफरेंट डिसेबल्ड पर्सन है उनको प्रायोरिटी दी जाएगी, जम्मू कश्मीर माइग्रेंट्स हैं, ठीक है, फिर आपके इकोनॉमिकली वीकर सेक्शन से जो है, लिखा तो ये है कि सबको प्रायोरिटी दी जाती है, बट मेन बात ये है कि जो मेन दिल्ली के हैं उनको नंबर वन प्रायोरिटी। और अब तक हमने क्या क्या देखा, फॉर्म भर दिया हमने, फॉर्म की फ़ीस देख ली कितनी होगी, ठीक है, पेपर का पैटर्न हमें पता चल गया, हमें क्या क्या डॉक्यूमेंट्स लेके जाने हैं हमें सब पता चल गया, रिजर्वेशन कैटेगरीज हमें पता चल गई, ठीक है, हमने सब कुछ डिटेल में जान लिया है। अब हम आगे देखते हैं काउंसलिंग कैसे होगी हमारी। सो काउंसलिंग होगी हमारी ऑनलाइन। कैसे होगी? ऑनलाइन पेपर है, ऑनलाइन ही आपकी काउंसलिंग होगी। यहाँ पे आप देख सकते हो काउंसलिंग ऑनलाइन होगी। और यहाँ पे जो एक चीज़ आपको याद रखनी है कि ऑनलाइन काउंसलिंग के लिए आपको अलग से एक्स्ट्रा थाउजेंड रुपीज़ पे करने हैं। कितने? काउंसलिंग की फ़ीस आपकी अलग से एक्स्ट्रा थाउजेंड लगेगी जो कि नॉन रिफंडेबल है। ऑनलाइन के लिए एनरोल कैसे करना है, देखो आपकी जो आईडी पासवर्ड होगा आप उसको डाल करके एनरोल कर सकते हो, या फिर आपके पास आपका जो मोबाइल नंबर है उस पर अगर आप मतलब पासवर्ड भूल भी जाते हो तो उस पर ओटीपी के थ्रू भी आप एंटर कर सकते हो, ठीक है। सो चलो अभी हम आगे बढ़ते हैं। बस इतना याद रखना है, रजिस्ट्रेशन फ़ीस आपकी फिफ्टीन हंड्रेड थी और ऑनलाइन काउंसलिंग की फ़ीस अलग से आपकी थाउजेंड जाएगी ही जाएगी, ठीक है, जो कि दोनों ही दोनों नॉन रिफंडेबल हैं। चलिए आगे देखते हैं। ये आपकी टेंटेटिव डेट्स दे रखी हैं काउंसलिंग की। सो आप देख सकते हो कि सिक्स मतलब जून में आपकी ये काउंसलिंग हो सकती है। फर्स्ट जो है आपकी चॉइस फिलिंग होगी, फिर आपको सीट अलॉटमेंट होगा, फिर आपको पेमेंट करना है, ठीक है, फिर सीट को फ्रीज़ करना है ऐसे। और अगर आप चाहें कि मुझे इस कॉलेज में एडमिशन नहीं चाहिए, मुझे इस फील्ड में नहीं चाहिए, तो फिर विड्रॉ करने का भी ऑप्शन है, ठीक है। सो नॉर्मली लोग पूछते हैं ना कि रिजल्ट कब आएगा, सो अभी से याद रखो कि रिजल्ट जब भी आए आपकी जो काउंसलिंग की डेट है वो कितनी है आपकी जून में, ठीक है। टेंटेटिव डेट है मिड जून से आपकी काउंसलिंग स्टार्ट हो सकती है, फिर लास्ट ऑफ जून में सेकेंड काउंसलिंग है, फिर स्टार्टिंग ऑफ जुलाई में आपकी थर्ड काउंसलिंग होगी, ठीक है। सो ये सब आपको बेसिक चीज़ें हैं याद रखनी पड़ेंगी और चाहो तो कहीं लिख भी सकते हो इन्हें। चलो हम आगे बढ़ते हैं। चलो अब हम लोग BPT के कॉलेजेस की बात कर लेते हैं। सो BPT के आपके दो कॉलेज हैं, कौन कौन से? Banarsi Das Chandiwala institute of physiotherapy, दूसरा है आपका ISIC institute of rehabilitation centre, ठीक है। सो ये दोनों में आपकी BPT होती है, ठीक है। साथ के साथ आपका बीपीओ भी है, ठीक है। बीपीओ किसमें आपका आईएसआईसी में है और एक आपका वर्धमान महावीर कॉलेज है, ठीक है, वहाँ पे आपका बीपीओ है, ठीक है। बीएमएलटी की अगर मैं बात करूँ तो आपका बीएमएलटी के लिए आपका एक है हिंदू राव हॉस्पिटल, ठीक है, एक है आपका वर्धमान महावीर कॉलेज, एक है आपका होली फैमिली हॉस्पिटल, ठीक है। अभी मैं आगे बात करूँ आपका बीएसएलपी का, तो ये Ali Yaverjung national institute of speech and hearing एक ये है। बीओटी की अगर मैं बात करूँ तो आईएसआईसी में आपका बीओटी है, ठीक है। सो यहाँ से आपने देखा कि आपके जो कोर्सेज है मेडिकल के कौन कौन से कॉलेजेस में। मैं स्पेसिफिकली BPT की बात करती हूँ। सो BPT का बनारसी दास चांदीवाला में जो फीस है वो, सॉरी स्टूडेंट सीट है वो कितनी है, सिक्सटी स्टूडेंट्स इनटेक है। कितना है? सिक्सटी स्टूडेंट्स इनटेक है। और आईएसआईसी की बात करूँ तो फिफ्टी स्टूडेंट्स इनटेक है। सो टोटल आपका कितना हो गया, वन वन ज़ीरो, एक सौ दस स्टूडेंट्स ये लोग लेंगे। बाकी आप देख सकते हो बीपीओ में कितनी सीट्स हैं, एमएलटी में कितनी है, बीएसएलपी में कितनी है और बीओटी में कितनी है, ठीक है। सो यहाँ से आपको सीट का आइडिया लग गया होगा। एक और चीज़ जो मैं यहाँ पे आपकी क्लियर कर देना चाहती हूँ कि ये दोनों कॉलेज जो हैं ये एफिलिएट कॉलेज है, ठीक है। आपकी जो गुरु गोविंद सिंह इंद्रप्रस्थ यूनिवर्सिटी है उससे एफिलिएट कॉलेजेस हैं ये दोनों के दोनों, ठीक है। मतलब कि आपका BPT गुरु गोविंद सिंह इंद्रप्रस्थ यूनिवर्सिटी के मेन कैंपस में नहीं है, याद रखिएगा मेन कैंपस में नहीं है, एफिलिएट कॉलेजेस में है। तो ये दोनों कॉलेज प्राइवेट है, बेशक यूनिवर्सिटी गवर्नमेंट है बट ये दोनों कॉलेज जो है वो प्राइवेट है। सो इनकी फ़ीस भी ज़्यादा है। अगर मैं फ़ीस की बात करूँ तो वन लाख प्लस इनकी जो है वो फ़ीस है आपकी, ठीक है। सो इस चीज़ को दिमाग में नोट करके चलिएगा कि वन लाख प्लस इन दोनों कॉलेजेस की आपको फ़ीस पड़ेगी ही पड़ेगी, ठीक है। अगर आप सोचो कि गवर्नमेंट यूनिवर्सिटी है, हमें हमारी फ़ीस जो है पच्चीस तीस हज़ार तक में हो जाए पर ईयर की, सो ऐसा नहीं होगा, वन लाख प्लस की फ़ीस जाएगी क्योंकि कॉलेजेस आपके प्राइवेट हैं, ठीक है। चलो अब हम आगे बात करते हैं, बट दोनों कॉलेजेस अच्छे हैं। यहाँ पे मैं आपको एक चीज़ बता देना चाहती हूँ कि जो आपकी गुरु गोविंद सिंह इंद्रप्रस्थ यूनिवर्सिटी है ये भी आपसे पैसे लेगी, ठीक है, ये भी आपसे पैसे लेगी, ऐसे ही आपको इन दोनों कॉलेज में अलॉट नहीं किएगी, ठीक है। तकरीबन आपके पच्चीस सौ रुपये पच्चीस हज़ार रुपये जाएंगे गुरु गोविंद सिंह इंद्रप्रस्थ यूनिवर्सिटी में। काउंसलिंग के टाइम में पच्चीस हज़ार रुपये आपको यूनिवर्सिटी को पे करने और फिर जो आपकी वन लाख प्लस कुछ आपकी जो फीस जाएगी, मतलब एक लाख से डेढ़ लाख के बीच में एग्जैक्टली मेरे को फिगर याद नहीं आ रहा है बट कुछ इतना ही फीस लगेगा आपका, ठीक है। सो आपको क्या करना है कि पच्चीस हज़ार पहले इसमें IPU में देने, उसके बाद आपको आपकी फ़ीस भरनी है। सो आई होप यहाँ से पूरा प्रोसीजर आप लोगों को क्लियर हो गया होगा। अब नेक्स्ट बात कर लेते हैं हम लोग हॉस्टल की। सो कॉलेज के खुद के आपको हॉस्टल्स मिल जाएंगे, यूनिवर्सिटी के हॉस्टल्स मिल जाएंगे, लेकिन कॉलेज का हॉस्टल ही मिलेगा जहाँ तक मुझे लगता है आप लोगों को, या फिर आप बाहर भी रह सकते हो। अगर मैं हॉस्पिटल की बात करूँ तो येस, इनके काफ़ी कोलैबोरेशंस हैं और इनके खुद के हॉस्पिटल भी आपको मिल जाएंगे। सो कोई भी टेंशन लेने वाली बात नहीं है, अच्छा इंस्टीट्यूट है, दोनों के दोनों अच्छे इंस्टीट्यूट है। मेरी तरफ से यूनिवर्सिटी एकदम पास है, टेन ऑन टेन है, आप आराम से इस यूनिवर्सिटी में जाकर के एडमिशन ले सकते हैं। नैक की तरफ से इसको ए प्लस प्लस की ग्रेडिंग भी मिली हुई है, ठीक है। और अगर कोई डिटेल जाननी है, मुझसे कुछ मिस हो गया है तो आप मुझे बता सकते हैं, मैं नीचे कमेंट सेक्शन में आपका हंड्रेड परसेंट रिप्लाई दूंगी, ठीक है। सो मिलती हूँ मैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए क्या कहना है, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके रखिएगा सो that और भी कॉलेजेस के अगर फॉर्म्स आएँ तो आपके पास इन्फॉर्मेशन सबसे पहले जाए। Okay, bye bye, thank you, good night, जय हिंद।